इस वीडियो में हम बात करेंगे गूगल और बिंग सर्च एंजिन्स की उनकी हिस्ट्री की वैसे तो इनकी हिस्ट्री बहुत लंबी है ये कुछ दो दहाईयों से गूगल एक्जिस्स करता है लेकिन वागत थोड़ी सी मुखत सी हिस्ट्री कुछ बेन पॉइंट्स में आपको बताना चाहूंगा ताके आप लोगं को आइडिया हो कि कैसे ये कंपनी स्टार्ट हुई तो कहां सक ये पहुँची तो गूगल का आइडिया जब स्टार्ट हुआ बेसिकलि ये दो फांडर्स लेरी पेज और सरगे बरिन एक दूसरोंसे युणिवस्ट्री में मिले और वहाँ से ये अच्छे दोस्त बन गे और ये ये एक ये हमें पता नहीं चलता, तो कोई ऐसा सर्च एंजिन होना चाहिए कि वो ये बता सके कि इस वेबसेट को कितनी वेबसेटें लिंक कर रही हैं ताकि हम उसको धूंड सके हैं उसको देख सके हैं इस बन्यादी आइडिया से ये बात स्टार्ट हुई और उन्होंने ने मिलकर एक सर्च एंजिन लाँच किया जो के 1996 में बैकरप के नाम से लाँच हुआ और बाद में इन्होंने इसका नाम बैकरप से गूगल रख दिया गूगल बैसिकलि ये mathematics में एक word है Google के नाम से जिसका मतलब ये है ये एक number को represent करता है जिसमें एक लगाने के बाद 100 अफ़ाजro लगाने हैं या सिफर लगाने है तो ये पूरे number को गूगल के नाम से calculate किया जाता है उसके नाम को प्ले करते हुए उस साथ खेलते हुए इन्होंने अपना नाम ये रखा और 1997 में इसकी Google.com डुमें फर्स्ट टेम रिजिस्टर हुई लेकिन एक साल बाद इन्होंने अज़ा कमपनी रिजिस्टर करवाया खुद को और तकरीबन 1998 में ही सब्टेमबर में इन्होंने Google as a search engine लाँच कर दिया जब वेबसेट लाँच हुई गूगल के लेरी जो फांडर्स और लेरी पेज और सर्जी बरेन ने इसको बेचने की कोशिश की वो ना सिर्फ याहू के पास गए बर कि वो अल्टा विस्टा और जो कि उसके एक अच्छा से चिंजन था और एक साइट के पास भी गए या तक कि वो 750,000 डॉलर पे बिकने के लिए वो रेडी थे लेकिन किसी ना किसी तरह से Excite के CEO ने आके डील कैंसल कर दी जब उनको कुछ भी ना बना तो उन्होंने एक छोटे से आफिस से स्टार्ट किया किस तरह उन्होंने कहा कि जब चुके बिक नहीं रही तो उन्होंने इसको as a company launch किया और उस पे काम शुरू किया यह वो एक फोटो है जो पिछले जो इनकी अर्ली टीम जो कि Google की बन्यादी शुरू में जो मेंबर्स थे यह उस टीम का एक हिस्सा है जो कि आज इस दुनिया के एक तरह से सबसे बड़ी company के बीच में हैं या कोई लोग छोड़ गए हैं अच्छा 2005 में जैसे हमने पहले डिसकस किया कि Google ने वक्तन फ़कतन मुख्ली प्राइट्स लाँच की हैं इसी तरह से 2005 में Google ने Android लाँच किया, Google Maps लाँच किया, Google Analytics लाँच किया तो ये वो प्राइट्स ही जो Google लाँच करता गया, फिर 2006 में YouTube लाँच हुआ, फिर 2008 में Google Chrome लाँच हुआ, फिर गूगल प्लस लाँच किया जोने 2011 में और करते करते वो डिफरेंट प्राइट्स लाँच में लाँच करते गए, और आज यनि के लास्ट येर, 2017 में Google का जो टोटल रेविन्यू था, वो एक सो नो बिलियन डालर का था और अब तक ये सबसे बड़ी इंटरनेट कंपनी बन चुकी है, जो कि सिरफ इंटरनेट नहीं बलके डिफरेंट प्राइट्स डिफरेंट डुमेंज में भी अब पैनेट्रेट कर रही है, जो दूसरा बड़ा सर्च इंजन है, वो बिंग है, जो Microsoft की प्राइट है, जैसे ह हमसे request करते हैं, तो वो Google के ओपर results expect करते हैं, वो अगर आप उनको बिंग पे दिखा भी दें, तो वो शायद accept ना करें, तो बिंग लेकिन फिर भी एक market share रखता है, बिंग की भी एक importance है, तो बिंग search engine जब launch हुआ, इससे पहले MSN के नाम से search engine exist करता था, जो बाद में लाइ बिंग रख दिया, और बिंग को एक नई product तोड़ पर उनने launch किया, 12-12 में उनने याहू की साथ merger करके याहू की search on कर ली, याहू search engine अब as a search engine primarily नहीं exist करता, बिंग जादातर याहू की search power करता है, और इस वक्त बिंग का जो है share market में तकरीबन 20.9% calculate किया जाता है, जो कि USA मे figures हैं, बाकी जोग अब इसकी figures नहीं हैं, लेकिन फिर भी बिंग एक दूसरा बड़ा search engine माना जाता है, अगर आप search engine optimization के perspective से देखें, तो Google number one पे है, और बिंग number two पे है, और दोनों ही almost बेतर हैं, क्योंकि ultimately हमें traffic चाहिए, हम जब अब search engine optimization की बात करेंगे इस course में, हम almost focus हमा वहाबर हम बिंग को भी include करें